शुभ विचार। डर मुझे भी लगा था फासला देखकर, पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर। खुद ब खुद आती गई मेरी मंजिल, मेरा हौसला देखकर। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सुप्रभात। मैं हूं डॉक्टर छोटेलाल गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर, विभागाध्यक्ष, हिंदी विभाग, जमुनीलाल महाविद्यालय, हाजीपुर वैशाली। आज के हिंदी क्लास में राम वृक्ष बेनीपुरी द्वारा रचित रेखा चित्र देव पर चर्चा करूंगा। इसके अंतर्गत रेखा चित्र क्या है एवं रेखा चित्र देव का सारांश सहित व्याख्या भी करूंगा। अब आप ध्यान से सुने। रेखा चित्र क्या है? रेखा चित्र अंग्रेजी के स्केच शब्द का हिंदी अनुवाद है, जो चित्रकला से आया है। जिस प्रकार चित्रकला में बिना रंगों का प्रयोग किए रेखाओं से रेखा चित्र निर्मित किया जाता है, उसी प्रकार शब्दों के माध्यम से किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को उभारा जाता है, तब उस रचना को रेखा चित्र कहते हैं। पदम सिंह शर्मा को रेखा चित्र का जनक माना जाता है। रेखा चित्र देव का सारांश। देव रेखा चित्र राम वृक्ष बेनीपुरी की विशुद्ध ग्रामीण परिवेश के ग्रामीण पात्र को समर्पित है, जिसमें लेखक ने देव नामक युवक के चारित्रिक गुणों पर प्रकाश डाला है। देव एक ग्रामीण जीवंत पात्र है। उसका संपूर्ण व्यक्तित्व ग्रामीणता से ओतप्रोत है, जिसमें सात्विकता, सहृदयता एवं सहजता है। उसका रहन सहन ही नहीं बल्कि चाल चलन भी उसकी ग्रामीणता को प्रकाशित करता है। ग्राम्य जीवन के अनुरूप देव कष्ट सहिष्णु है। कठिन से कठिन कष्ट को सहजता से झेल लेता है। अमरूद तोड़ने के लिए वह तपेश्वर भाई की फुलवारी में चुपके से पहुंचता है और पेड़ पर चढ़कर अमरूद तोड़ लेता है। लेकिन पेड़ से नीचे उतरते समय पेड़ की डाली टूट जाती है, देव गिर जाता है और उसका एक हाथ टूट जाता है। परंतु वह टूटे हाथ का ख्याल छोड़कर लेखक के यहाँ पहुंचता है और उनसे अमरूद लेने को कहता है। लेखक को देव के टूटे हाथ पर अफसोस और दुख होता है। कष्ट सहिष्णु होने के साथ साथ देव निर्भीक भी है। एक बार जन्माष्टमी के समय बगीचे में गेहूं सांप निकल आता है। उसे देखकर सारे लोग डर जाते हैं, इधर उधर भागते फिरते हैं, लेकिन देव को डर नहीं लगता। वह हाथों में एक डंडा लेकर सांप से मुकाबला करने लगता है। सांप को वह खिला खिलाकर अंततः मार देता है। मौके पर उपस्थित अन्य लोग देव को सांप के साथ खिलवाड़ न करने की सलाह देते हैं, लेकिन देव निर्भीक होकर सांप को मारकर ही दम लेता है।
देव के चरित्र में देश सेवा की भावना भी है। लेखक से वह देश सेवा करने के बारे में सलाह लेता है। लेखक उसे खादी पहनकर देश सेवा करने को कहता है। लेखक की सलाह पर देव खादी वस्त्र पहनने लगता है। गाँव वाले उस पर फवतियाँ भी कसते हैं, परंतु खादी धारण करना देव देश सेवा करने के बराबर समझता है। देव अपने क्षेत्र का एक निराला युवक था। उसके निरालेपन का रंग छेड़छाड़ के प्रसंग में भी देखा जा सकता है। वह गाँव की लड़कियों को छेड़ता भी है। देव देशभक्त भी है। वह जेल भी जाता है। उसे भी देशभक्ति के लिए कठोर यातना भोगनी पड़ती है। देव को देशभक्ति के आरोप में पकड़ना कोई आसान काम नहीं था। देव स्वयं अपने को गिरफ्तार करवा लेता है। सत्याग्रहियों की टोली का नेतृत्व करते हुए इंस्पेक्टर देव को गिरफ्तार करता है और उसके साथ नृशंस व्यवहार करता है। वह उसे बुरी तरह पीटता है। देव इसका जवाब नहीं देता, वह सिर्फ मुस्कुराता रहता है। उसकी आँखों से आँसू नहीं निकलते हैं। इंस्पेक्टर देव को इस रूप में देखकर अपने को नियंत्रित नहीं कर पाता। वह उसकी छाती पर बूट सहित चढ़कर हुमच देता है। उसके मुँह से खून निकल पड़ता है। दारोगा के बीच बचाव से उस समय तो देव बच जाता है। उसका समूचा बदन फूल जाता है। जेल प्रशासन उसका इलाज भी करवाता है, परंतु देव की अंततः मौत हो जाती है। देव के व्यक्तित्व में बाल सुलभ सहजता एवं रोमांस भी है। वह बाल सुलभ संकेत पाकर अपने को नियंत्रित नहीं कर पाता और तपेसर भाई के बगीचे में अमरूद तोड़ने चला जाता है। वह बालक के समान चंचल भी है। देव अपने क्षेत्र का दबंग नौजवान था। उसकी अपनी शान शौकत थी। उससे किसी का उलझना सरल नहीं था। इसलिए उसके बैल किसी की खेत में चले जाते तो कोई भय से कुछ नहीं बोलता। उसकी निर्भीकता का एक रूप यह भी था कि वह बड़े बड़े जानवर को नाथ देता था। देव के व्यक्तित्व की आकर्षणशीलता का एक अन्य कारण यह है कि उसके स्वर में माधुर्य का वास था। वह अच्छा गाता भी था। उसके साथ ही उसके पास कहानियों का अक्षय भंडार भी था। वह रोचक कहानियों के द्वारा अपने साथियों का मनोरंजन करता था। इन कहानियों में उसकी अपनी आप बीती भी देखने को मिलती है।
इस प्रकार देव का व्यक्तित्व प्रभावशाली है। उसके चरित्र में तथाकथित उदात्त गुणों का अभाव अवश्य है, परंतु उसके चरित्र की सबसे बड़ी मार्मिकता यह है कि उसने अपने जीवन को स्वाभाविकता में ग्रहण किया है। इसका परिणाम यह है कि उसका चरित्र उज्जवल, ज्वलंत, दिव्य, आदर्श, प्रेरणाकारी एवं प्रभावोत्पादक है और वह अपने पाठकों की स्मृति का एक अभिन्न हिस्सा बन गया है।